कॉंग्रेस के पूर्वध्यच राहूल गांधी का आज ट्विटर अकाउंट अल्लोक कर दिया गया है पार्टी के एक पदधिकारी ने जानकारी देते उए बताया के राहुल गांदी के साथ कॉंग्रेस के कुछ बड़े नेताओं का twitter account मों अलॉक किया गया है वहीं आपको बदा दे twitter account लोक होने के बाद राहुल गांदी ने twitter पर बड़ा आरोप लगाया था राहुल गांदी ने कहा था कि ट्विटर एक बिदेशी कंपनी है और एक बिदेशी कंपनी भारत की राजनीती में केवल अपने बिजनिस के लिए दखल दे रही है हालांकि इन सभी आरोपों से ट्विटर ने साफ इंकार की आथा और राहूल गांधी पर नियमों के उलंगन का आरोप लगाया था वही आप को बता दें राहूल गांधी नहीं भी काता कि Twitter यह सब भाजपा के सारे पर कर रहा है लेकिन भाजप्पा इस तरीके से अकाउंट लोग करके कॉंग्रेस की अवाज को धबा नहीं सकती हम दलितों के लिए अन्याई के खिलाफ लगातार अवाज उठाते रहेंगे जुड़े रहे हैं SPNN News के साथ धन्यवा